राम राम भाइयों, ये वीडियो मैं आज अपने प्यारे Driver भाइयों के लिए और जो भाई लोग प्राइवेट नौकरियां करते हैं उनके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि आप लोग क्या इस वीडियो का वीडियो को मैं इसलिए बनाना पड़ बनाना पड़ रहा है क्योंकि जो दो तीन साल से ये कोरोना के कारण जो परेशानियां आ रही हैं वो बात मैं Modi ji तक पहुंचाना चाहता हूँ इसी आपके माध्यम से। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, जिससे कि ये वीडियो Modi ji के पास पहुंच सके। तो चलो दोस्तों, वीडियो चालू करते हैं। ये वीडियो आज पर्पस है काम के रिलेटिव। जैसा कि आप सब भाई जानते हो कि कोरोना के चलते हुए हर साल तीन दो तीन साल से हम बहुत परेशानी हो रही है और हर दिसंबर से दिसंबर के एंड से ये कोरोना चालू होता है। अब पता नहीं कोरोना चालू होता है या ये खुद करते हैं, क्या करते हैं, हमें कुछ समझ में नहीं आता। लेकिन हर लास्ट दिसंबर दिसंबर लास्ट से कोरोना लॉकडाउन लगना चालू हो जाता है, ये आप सभी को पता ही है। और वो लॉकडाउन चलते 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 जनवरी फरवरी मार्च तक जाता है। तो ये तीन महीने हम लोगों के लिए बहुत ज़्यादा कठिन होते हैं। जहाँ तक कि आप लोगों को पता है कि बहुत परेशानियाँ होती है, Driver भाइयों को काम नहीं मिल पाता, सारे सारे दिन रोड पे ही वेट करना पड़ता है कॉल्स के लिए, पर कॉल्स आती नहीं है, बुकिंग ही नहीं आती कुछ भी। और जो प्राइवेट भाई हैं उनके प्राइवेट भाई जो private job करते हैं भाई लोग, उनके दफ्तरों में धीरे धीरे लॉकडाउन चालू हो जाता है। पहले फिफ्टी परसेंट करते हैं, फिर वो धीरे धीरे पूरा ही लॉकडाउन लगा देते हैं। और जो उनके मालिक लोग होते हैं वो सीधा उस टाइम का, कुछ कंपनियों में तो twenty five percent, thirty percent, कुछ कुछ कम में फिफ्टी फिफ्टी परसेंट उनकी सैलरी काट देते हैं। और कुछ कुछ कंपनियों में तो उस जब ये कहते हैं कि जब भैया जब तक लॉकडाउन चलेगा हम आपको सैलरी नहीं दे सकते, हम आपसे कोई काम ही नहीं ले रहे। तो उस उस परेशानी में हम लोग क्या करते हैं, बड़ा परेशानी होते हैं, कुछ कर ही नहीं पाते क्योंकि लॉकडाउन होता है तो कहाँ जाएं, क्या करें, कुछ काम ही नहीं है। सब जो भी हमने पूरे साल में थोड़ा बहुत जो जोड़ रखा होता है, जो कुछ पैसे थोड़े बहुत जुड़ते हैं, वो फिर इन दो तीन महीने के अंदर सारे खर्च होते हैं। कुछ कुछ भाइयों के ऊपर तो कर्जे भी हो जाते हैं दोबारा से। जैसे मैं खुद एक Driver हूँ, तो मैं मेरी गाड़ी में भी काफ़ी लोग, आपको पता ही है, बैठ बैठते रहते हैं, उतर आते, काफ़ी पैसेंजर आते हैं, चले जाते हैं, अपनी अपनी बातें शेयर करते हैं। तो जैसे अब लास्ट टाइम भी ये हुआ कि जैसे दिसंबर का एंड चालू हुआ था एंड में जो भी पैसेंजर बेचारा गाड़ी में बैठ रहे थे, वो अपने यही अपने राय दे रहे थे कि बता रहे थे कि यार देखो भाई अब फिर लॉकडाउन चालू हो गया, अब यार अभी तो साहब पिछले साल का कर्जा ख़त्म हुआ था, अब वो फिर से लॉकडाउन चालू हो गया, फिर काम अब स्लो हो गया, अब फिर से कर्जा वर्जा लेना पड़ेगा। तो हमें तो ये समझ में ही नहीं आता कि और ये सबसे ज़्यादा जो परेशानी हो रही है ना, ये मैंने बहुत गौर करा क्योंकि मैं क्या, मैंने जितने भी मेरे यहाँ पे पैसेंजर बैठते हैं मेरी गाड़ी के अंदर, तो उन सबसे बात करने से मुझे एक चीज़ का बड़ा पता चला कि ये जो परेशानी है जो कोरोना के वजह से आ रही है, ये सबसे ज़्यादा मिडिल फैमिली पे आ रही है। क्योंकि देखो यार, जो अमीर लोग हैं उनको तो एक दो महीने काम ना हो तो उनके लिए वेकेशन टाइप का हो जाता है कि वो तो कि एक तरह का वेकेशन हो गया, एक तरह का उनको लगता है कि चलो भाई छुट्टी के टाइम आ गया, अपने घर में रहो, छुट्टी मनाओ। और जो गरीब लोग होते हैं बिल्कुल ही, जैसे जो रोड वोड पे रहते हैं, तो उनको तो वैसे ही कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो तो वैसे ही, अब उनको तो फिर कहते हैं ना भाई सरकार कहीं खाना चालू करवा देती है, कहीं धर्मशालाएँ चालू, धर्मशाला में कहीं गुरुद्वारों में खाना बंटने लग जाता है, या राशन फ्री हो जाता है, वो हो जाता, सब कुछ यानी सरकार करती रहती है। तो मैंने खासकर यही देखा है कि ये जो सबसे ज़्यादा परेशानी आती है ना, जो मिडिल फैमिली के जो वर्ग होते हैं उन पे आती है ज़्यादा। कि देखो यार, अब हमारे पास इतना तो पैसा है नहीं है कि हम भैया दो तीन महीने सब सर्वाइव करेंगे, क्योंकि फर्स्ट टाइम जब कोरोना हुआ था तब सबने ही सर्वाइव करा, चाहे वो मिडिल फैमिली हो कोई भी हो, तब किसी को परेशानी नहीं हुई थी, क्योंकि यार इतने टाइम से काम कर रहे हैं तो कुछ पैसा जमा था। लेकिन जब से कोरोना हुआ है तो किसी पे पैसा जमा ही नहीं हो पा रहा कि एक कर्जा उतरने को होता तब दोबारा कोरोना आ जाता, फिर दोबारा से कर्जे लेने पड़ जाते हैं। तो यार मैंने ये सोच, यही मैं यही सोच के वीडियो बना रहा था कि मैंने बहुत गौर करा कि सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम आ रही है मिडिल फैमिली पे आ रही है, middle class के, यानी middle class के जो लोग हैं उन पे आ रही है। जैसे हम ड्राइवर्स लोग हो गए, प्लस जो प्राइवेट नौकरियां करते हैं उनके लिए हो गए, उन वो हो गए। यार देखो जो सीधी सी बात है, जो बीस तीस हज़ार रुपये की नौकरी करते हैं उन सब पे आ रही है। अब जो भैया लाख लाख रुपए की नौकरी करते हैं, अगर उनका ट्वेंटी फाइव परसेंट भी कट जाएगा, कट के सैलरी मिलेगी, तब भी उनको सेवेंटी फाइव परसेंट थाउजेंड मिलेंगे, तो उनको कोई प्रॉब्लम इनमें आनी नहीं है। लेकिन जिनकी सैलरी बीस हज़ार रुपये पच्चीस हज़ार रुपये सैलरी है, अब उनका अगर ट्वेंटी फाइव परसेंट करें तो उनके हाथ में कितना आएगा? मुश्किल पंद्रह हज़ार रुपये। अब पंद्रह हज़ार रुपये अगर उसके पास में आएगा तो बंदा क्या करेगा? या तो अपने घर का किराया रेंट भरेगा, या खाने के लिए करेगा, या जो बहुत सारे काम है यार। सिलेंडर हज़ार रुपये का आता है, अगर बंदा कोई नॉर्मल से भी नॉर्मल खर्चा भी करता है तब भी उसका महीने का दस से बारह हज़ार रुपये आता है। और फिर थोड़ा बहुत बीमारी बीमारी कोरोना चल रहा है, थोड़ा सर्दी खांसी कम उसमें बीमारी मिला तो पंद्रह बीस हज़ार रुपये तो नॉर्मली खर्चा है। अब जिस बंदे के, जिसका बंदे का डेली का हर महीने मंथ का पंद्रह बीस हज़ार का खर्चा हैगा, अब वो एकदम ही उसका काम बंद हो जाए तो बीस हज़ार रुपये यार कहीं से तो आ नहीं सकते ना, फिर वो क्या करेगा बंदा, वो कर्जा ही लेगा फिर। एक महीने भी बीस हज़ार, दो महीने फिर भी तीस चालीस हज़ार रुपये, वही आजकल ऐप वैप चल रहे हैं, कुछ लोग उनसे कर्जा ले लेते हैं, कुछ लोग अपनी बैंक से कर्जा लेते हैं। फिर उसके बाद।
तीन चार महीने के बाद ये कहते हैं भैया कोरोना थोड़ा कम हो गया है, ये दिक्कत ख़त्म हो रही है धीरे धीरे, फिर खुलना चालू होता है तो बंदा फिर नॉर्मल कंडीशन में आने लग जाता है। लेकिन उस नॉर्मल कंडीशन में आता तो है, पर उसमें सबसे दिक्कत क्या होती है कि जो उसने कर्जे लिए हैं अब वो उसे चुकाना पड़ेगा, क्योंकि अब देखो अब बंदे के ऊपर कितना बड़ा वजन पड़ा, बीस हज़ार तो उसका घर का खर्चा है, ठीक है, वो चलाएगा, प्लस जो कर्जा ले रखा उसने तीस चालीस हज़ार रुपये जो कर्जा लिया था उसने दो तीन महीनों के अंदर, वो भी चुकाना है। तो उस वजह से वो खिंच खिंच के तीन छः सात महीने में वो भी बेचारा उस कर्जे को उतारने लग जाता है। लेकिन अब तीन साल से यही हो रहा है कंटिन्यू कि जैसे ही बंदा वो उतारता है तो फिर दिसंबर के एंड में फिर दोबारा से कोरोना चालू हो जाता है। तो Modi ji सिर्फ हम आपसे यही चाहते हैं, हमारी आपसे बहुत इंतजा है कि आप गरीब के बारे में सोच रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। अमीरों के बारे में तो वो खुद ही सोचते हैं, उनके सोचने के लिए आप आपकी कोई ज़रूरत ही नहीं है, वो खुद इतने दिमागदार हैं, वो खुद हैं भाई, सीधी सी बात है। अब रह गए मीडियम फैमिली, अब Modi ji प्लीज़ हम आपसे यही इंतज़ार करते हैं कि कुछ आप मिडिल फैमिली के बारे में भी सोचिए, क्योंकि मिडिल फैमिली हमेशा कुछ भी काम हो हमेशा मिडिल फैमिली ही पिसती है बीच में। ना गरीब अमीर को कोई फ़र्क पड़ता है, ना गरीब को कोई फ़र्क पड़ता है। जो मिडिल फैमिली वाले हो, लोग होते वर्ग होते हैं वो, क्योंकि अब देखिए जैसे आपने किसानों के किसानों के हर साल आप पाँच हज़ार में किसी को पाँच हज़ार उसके खातों में डाल रहे हो, किसी के महीने महीने में ढाई ढाई हज़ार रुपये डाल रहे हो, किसानों के डाल रहे हो, ठीक है जी, अच्छी बात है जी, वो सही बात है। लेकिन जो बंदा जिसके पास ज़्यादा खेती नहीं है, जिसके पास खेती ही नहीं है, जो बहुत बहुत लोग ऐसे भी हैं जिनके पास खेती नहीं, जो आगे शहर में आके बस चुके हैं। अब Modi ji उनके पास तो एक ही साधन है, नौकरी। अब नौकरी ही उसकी ख़त्म हो जाएगी, जब नौकरी में पैसा नहीं आएगा तो बेचारा वो अपना गुजारा कहाँ से करेगा। तो Modi ji हमारी सिर्फ इनसे ये इंतजा है कि अब अगर कोई लॉकडाउन वॉकडाउन लगता है या आप लगाने की सोचते हैं, या हर कोई भी राज्य, मैं सिर्फ Modi ji आपके लिए नहीं कह रहा, मैं हर राज्य की बात कर रहा हूँ, कोई भी राज्य अगर लॉकडाउन वॉकडाउन लगाता है तो प्लीज़ या तो आप उनकी जो भी कंपनियाँ हैं, सारी कंपनियों को आप सारी कंपनियों को एक कुछ भी एक कानून ऐसा बनाइए कि जिससे जो भी प्राइवेट वर्क के हम हैं, जो हम हैं, जो हम पब्लिक हैं, जो भी हम मज़दूर हैं, जो वर्क जो काम करते हैं private job वगैरह कोई भी, हम कर्मचारी हैं जो, कुछ आप ऐसा कुछ कानून बनाइए कि जिससे कम से कम उनका खाने का तो पैसा उनको मिले। यानी अब देखिए आप पूरे महीने का पैसा कुछ नहीं मिल रहा, बीस हज़ार रुपये हमारा खर्चा है, तो कम से कम कहते हैं हमें कुछ नहीं, कम से कम चार पाँच हज़ार कुछ तो महीने के बांधे हैं। ये भी लॉकडाउन ये ना करें कि वो।
कि भाई आपका भाई कोरोना चालू हो गया तो हम आपको नहीं बुलाएँगे काम पे, या हम आपको हम आपको सैलरी भी नहीं देंगे। अरे भाई सही बात है, कोरोना हमें भी पता है महामारी है, उससे हमारी जान को नुकसान होता है, लेकिन एक चीज़ बताइए ना जी, अगर हम घर में ही बैठ जाएँगे, कुछ काम नहीं करेंगे तो जान को तो वैसे भी नुकसान होगा, क्योंकि जब खाने पेट में ही कुछ नहीं जाएगा, खाने के लिए कुछ नहीं है, तो क्या करेगा बंदा? बंदा फिर क्या, दो ही कारण रहेंगे, या तो बंदा बाहर जाके काम करे, कोरोना से मरे, या घर में रह के भूखे मरे। तो Modi ji ये समस्या अब धीरे धीरे बहुत बढ़ पा रही है, शायद ये आपको नहीं पता चल रही होगी, लेकिन हम सारे दिन घूमते हैं फील्डों में और हमको ये बहुत ज़्यादा पता चल रही है। हमको क्या, हमको खुद, हम खुद इससे झे, इसको झेल रहे हैं, हम खुद इससे सर्वाइव कर रहे हैं। अब सर्वाइव Modi ji दो तीन दो तीन साल, अब तीसरा साल भी आ गया है। हर साल एक यही दिसंबर जैसी एंड ख़त्म, दिसंबर ख़त्म होता है उसके बाद ही कोरोना चालू हो जाता है। हमको तो ये समझ में ही नहीं आता कि अब कोरोना है भी कि नहीं, क्योंकि Modi ji हमारे गाड़ी में जितने भी कस्टमर बैठते हैं, हम किसी के मुंह से ये नहीं सुनते कि हाँ जी कोरोना है। सिर्फ कोरोना कहाँ आता है, सिर्फ न्यूज़ के अंदर, न्यूज़ में दिखता है हाँ जी कोरोना है, आज इतने केस आ गए, इतने केस आ गए, मगर फेस टू फेस तो हमें कोई समझ में ही नहीं आता, कहीं पता ही नहीं चलता कि कोरोना है भी या नहीं है, समझ में ही नहीं आता। और आप, और अभी हमने कुछ दिन पहले एक प्रोग्राम देखा था सुनील चौधरी जी का, जो न्यूज़ चैनल में है, जी न्यूज़ में है, जो उनका रा, आता है रात में, तो उनका एक प्रोग्राम देखा था। वो तो बात कर रहे थे कि यंगस्टर, जो हमारे यंग नौजवान हैं, कि आगे भाई अगर हमने बीस साल मेहनत नहीं करी तो अब कर सकल लें तो हमारा देश जो सुपर पावरफुल बन जाएगा। लेकिन Modi ji अभी तो प्रॉब्लम ये आ रही है कि हमको अपना गुजारा करने के लिए पैसे नहीं हो पा रहे, तो बताइए हम अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा कहाँ से दिलाएंगे? तो Modi ji जब पैसा ही नहीं होगा तो अच्छी शिक्षा कहाँ आएंगे? क्योंकि आपको मैं ये बात कहना नहीं चाहता, लेकिन आज के टाइम में, आज के ज़माने में शिक्षा अपने बच्चों को दिलवाना है ना, बहुत बड़ा टास्क है। क्योंकि आजकल जो स्कूलों में शिक्षा नहीं मिलती है Modi ji, वो बिजनेस चलता है। क्योंकि आप हमारे टाइम में जब हम पढ़ते थे तो हमारे टाइम में हमारे तीन महीने की फ़ीस जो तैंतीस रुपये होती थी, ठीक है, आज वही फ़ीस आज एक एक महीने की ढाई ढाई, तीन तीन, पाँच पाँच, दस दस हज़ार रुपये फ़ीस है। तो Modi ji आप ये कहते हो बढ़िया शिक्षा, अरे बढ़िया शिक्षा अच्छी बात है, चलो कोई बात नहीं, आगे ज़माना बदलता है, फ़ीसें भी बढ़ती है, उसमें हमको कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फ़ीस बढ़ती है बिल्कुल ठीक बात है, लेकिन उसके लिए पैसा भी तो होना चाहिए ना Modi ji. जब पैसा ही नहीं होगा हमारे पास, हमारे खाने तक का गुजारा नहीं हो पा रहा, तो बताइए हम अच्छी शिक्षा बच्चों को कहाँ से दिलाएंगे? अब बताइए, ये हर फैम ये हर मिडिल फैमिली की दिक्कत हो रही है। तो आप इस बारे में कुछ सोच के विचार करिए और प्लीज़ दोस्तों अगर आपको मेरी बात, अगर ये मेरी बात आपको ठीक लगती है या आपको लगता है जो मैंने कही वो ठीक बात है, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि ये Modi ji के पास पहुँचे। जय श्री राम।